बिसमिल्लार्वामानिर्वाहिम असलामु आलेकूम वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल ब्यूटी ड्रग्स आज का रीवियू है डॉक्टर राशील वाइटमेंसी फेशल क्रेंजर के बारे में रीवियू स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगे कि मेरे चैनल को के रीवियू शेयर कर रही हैं और मैंने पिच्वा इसके किट पर शेयस की थी दोवास अधीके का कोड़ श्यूज करते हुए तो मुझे 200 रुपीज डिलिवरी चार्जिस ते ऑफ मिला था और 2399 रुपीज यानि के अप्रॉक्सिमेट 2400 रुपीज के चार प्रॉड़क्स मिल रहते हैं वाइटामन सी किट के 27 feb 2020 को मुझे मेरा पार्सल रेसीव वा था और उस दिन से आज तक मैं इस फेशल क्लेंजर को ट्वाइस आ डे यूज कर रही हूं मॉर्निंग और नाइट स्किन के रूटीन में और वन मन्थ से जादा हो गया है मुझे से यूज करते अगर आप केट में प्रॉड़क्ट पर चेस करेंगे तो जो वाइटामन सी की केट है उसमें ये 2399 रूपीस का मिलेगा मतलब तमाम 4 प्रॉड़क्ट और अगर आप इंडवेजियल इसको पर चेस करेंगे तो 900 का आप इसके ऑफिशल साइट से इसको जो ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं वाइट कार्डबोर का बॉक्स है जिसके ओपर औरिंज डिटेलिंग हुई हुई है वाइटमन सी ब्राइटनिंग एंटी एजिंग फेशल क्लेंसर है इसमें हाइलरानिक एसिड है ये आपकी स्किन को रिफ्रेश कर देता है इसकी जो लैदर है आपकी स्किन से तम शुषिक स्किन को रिपेयर करते हैं और से अर्फ करते हैं वायटमन सी ऐस भाशे हैं ये भी क्लेंग करता है कि इसमें वायतमन سी और हायलरानिक असिड है, आपके व्रफाइन को खतम करते हैं और सथाध्य लिटकिन हाइट को ़िभग मांटेटा चान मुझा हैं मृचित हम तमाम इंप्यूर्टी जो रिमोव हो जाती है आपकी स्किन यूथफूल हो जाती है और एक वाइटनिंग कंप्लेक्शन आपको हासिर होता है कार्डबोड का जो बॉक्स है उसके बॉटम पर इसके एकस्पारी डेट और बैश नमबर जो है वो मेंशन है इसकी जो टूटल क्वांटिटी है वो 80 ml है कार्डबोड के इंसाइड जो है एक तो फेशल क्लेंजर है और इसके साथ ही जो एक मैनुवल पी है जिसपे इसके तमाम वाइटमन C के फोर प्रोड़क्ट जो उनकी डेटेल मैंशन है बात की जए फेशल लेंसर ट्यूब की जो है प्लास्टिक की ट्यूब है और इसके इनसाइड जो है वो क्लेंजर है डैफिनेटली स्क्र्यूू कैप के साथ आता है और इसके उपर बिसकी तमाम बैनेफिट इनگरीएंट्स डिरेक्शन और उर वार्निंग मैंशन है एटी एमेल है 900 की आपको इंड्वीज़ जो आप इसको पर्शेस कर सकते हैं लाइट येलो कलर का ये फेशल क्लेंसर और इसकी फ्रेग्रंस जो फूलों की खुश्बू जैसे होती है वैसी है लाइट चमबेली टाइप जपूल होता है उस सलियिव है कोछ इसकी फ्रेग्रंस लगी है मेरी इसकी टाइप जगा है और इस फेशल क्लैंसर पर इसमूना चाहरा में मैंसित डायप के लियए फीरेविवें के लिएक ने के उनलगाने के पानी मेंनल से हैं बहुत साथ एकनॉमिक है, 650 रुपीज में आपको किसी भी मैनीज्यों की आउटलेट से मल जाता है, और इसमें सेल ड़ता है, यह चार्जिंग वाला नहीं है, और बहुत सबर्दासा इसे आपने गिला करके जो अपने फेस पर सर्कुलर मोशन में रूटेट करना है, यह आप अच्छा महसूस होता है, एक तो बलड सर्कुलेशन बढ़ जाती है, और दूसरा इससे ओपन पोर्स नहीं होता है, क्योंकि इसके ब्रिस्टल्स हैं वो सिलेकॉन की हैं, तो इसको बहुत अच्छा रिजल्ट आपके फेस पर मिलता है, और आपका फेस जो इसके यूज से ब्राइटन अब हो जाता है, एहत्यात इस सेंस में करनी है कि इस डिवाइस को आपने कभी भी एक मिनट से ज्यादा अपने फेस पर यूज नहीं करना, उससे जो आपकी स्किन डामेज हो जाएगी, कोशिश करें कि 30 सेकिंड में अपने फेस और नेक पे इसको सर्कुलर और मेक अप के जो पार्टिकल्स रह गए उसको रिमूफ करें, तो उससे बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, मैनीजों पर यह काफी ज्यादा एकनॉमिक डिवाइस आपको मिल जाती है, फेस वाश को पहले फेस पर लगाना है और देन जो है वेट फिंगर से उसे पूरे फेस पर फिला लेना है, उसके बाद अपने मैसाजर को वेट करके सर्कुलर मोशन में रोटेट करें पूरे फेस पर, कभी भी जो है अपना फेस वाश इस डिवाइस की उपर ना लगा है, वरना ब्रिस्टल की अंदर चला जाता है, तो उसको निकालना थोड़ा सा म होने हैं, तो अगर इसमें कोई जम चला गया तो आपका फेस जो है, उससे खराब हो सकता है, वैसे तो यह सिले कॉन का है, बहुत ज़दा हाईजिनिक है, और एक परसन के लिए है, यह बहुत सारे लोग घर के तमाम अफराद इसे अपने फेस पर यूस मत करें, वन परसन ह जिसने इसको परचेस किया, वो ही अपने फेस पर इसको यूस करें, तो बहुत ज़दा हाईजिनिक डिवाइस है यह, मेनीजो डिवाइस को परचेस किये हुए अप्रॉक्सिमेट फाइफ मत मुझे हो चुके है, और मैं इसे मॉर्निंग और नाइट स्किन के रूटीन में लाजमी यूस करती हूँ, इसी से फेस वाश करती हूँ, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है मुझे, डॉक्टर राशील वाइटमें सी फेशल क्लिंसर जो यह बहुत सदा फॉमिक नहीं है, यह बहुत सदा लैधर नहीं बनाता है, अगर आप लोगों को बहुत लैधर व मेकप के जो पार्टिकल्स है वो रिमूव हो गए है, इसकी इतनी सदा जाग नहीं बनती है, आप देख सकते हो कि लेफ्ट हैंड पे इंस्टन ब्राइटनिंग आ गई है, एक महीना यूस करने के बाद मैं आपको यह बताऊंगे, यह फेस वाश जो है, इसके रेगुलर य इस फेशल क्लेंसर के जो प्राइस है वो 900 रॉपीज है और स्क्रिव कैप के साथ आता है, आज़ से के दोर में जितने ही पहले हम नौर्मल फेस वाश पे अगर पढशीर करते हैं तो फिलिप कैप के साथ आते हैं, जो कि इस्तमाल करना बहुत आप सान होते हैं, स्क्रिव क के साथ इसको नहीं होना चाहिए था इसको फिलिप कैप के साथ होना चाहिए था कि इस प्रॉड़क को इस्तमाल करना थोड़ा सा असान हो जाता है सेकंड़ी इस जो फेस वाश की फ्रेगरंस है वो थोड़ी सी तेज है जैसे चंबेली के फूल होते हैं तो कुछ लोगों को वो खुश्पू इतनी पसंद नहीं आती है थार्ड यह इतना फार्मिक नहीं है यह लैदर बहुत अच्छी नहीं बनाता मुझे की फेस वाश इतन इतना मुझे एक महीने से वो अपनी का मार्क अभी तक नहीं गया तो मैं यह परिशली तौर पर कह सकते हूं कि इससे अपनी स्पोर्ट्स डार्क स्पोर्ट्स खतम नहीं होते हैं त्यूब की टेप पे एक्सपारी डेट मेंशन नहीं है वो सिर्फ उसके बॉक्स की डेट म भी नहीं बनाता तो मैं इससे दुबारा पर्चेस नहीं करूंगी अगर आप ने डॉक्टर राशील का वाइटमन सी फेशल ख्लेंसर यूज किया तो लाजमी कमेंट बॉक्स में बताएगा कि आपको इससे किस तरह का रिजल्ट मिला इसके साथ ही रिक्वेस्ट करूँग और इससे साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूरियेगा अपनी दूआ में याद रखिएगा थैंक यू सो मच अलाफिस